Hello friends, मैं हूँ पैल और आज की इस वीडियो में हम लोग discuss करेंगे एक ऐसी website के बारे में जहां से आप काफी अच्छी खासी online earning कर सकते हैं इस website पे आपको अपने घर पर रहकर काम करना है, कहीं जाने की जरूरत नहीं है और घर से ही आप अच्छे कासे पैसे कमा सकते हैं यह website की दावा करती है कि हमारे यहां के जो लोग full time काम करते हैं वो यहां पर 7500 डॉलर हर महीने के कमा लेते हैं अगर हम अपनी इंडियन करन्सी में देखेंगे तो यह बहुत जादा लाकों की रकम बनेगी, पांच लाक से उपर उपर की यह रकम बनेगी और ऐसा यह website खुद कहती है कि भई हम इतना ही payment करते हैं अपने लोगों को, ऐसा मैं नहीं कह रहे हैं तो इस website का नाम है study pool, आप यहां पर spelling देख सकते हैं, study pool पे देखिए होता क्या है study pool को हम एक learning website कह सकते हैं, जहां पर बहुत सारे students अपना account बनाते हैं यहां पर बहुत सारे students जुडे रहते हैं, यह students यहां पर सवाल पूछते हैं, questions पूछते हैं ऐसे questions भई जो question उनको doubt हो या समझ में नहीं आ रहा हूँ, इस तरीके के question यहां पर पूछे जाते हैं आंसर देने का तरीखा कुछ अलग है, यहां के जो ट्यूटर्स हैं, वो इस questions के उपर एक तरीके से कह सकते हैं कि बोली लगाते हैं, बोली ऐसे लगाते हैं कि माल लीजे एक question की कीमर 30 डॉलर है, तो जो educators हैं, ट्यूटर्स हैं, वो अपनी अपनी बोलिया लगाएंगी कि और वो जो ट्यूटर है, वो अपना आंसर वहाँ पर बता देता है बच्चे को और उस वो जो है, अपनी पेमेंट ले लेता है, वो educator, तो इस तरीके से सारा काम चलता है, तो मेरे को यह चीज़ सोड़ी से अच्छी नहीं लगी कि questions के उपर बोलिया लगती हैं, यह चीज स कोई भी काम कर सकता है, अगर आप एक college के student है, तो आप यहाँ पर earning कर सकते हैं आकर, इसके अलावा अगर आप एक housewife है, तो भी आप यहाँ पर काम कर सकते हैं, या फिर अभी आपने 12th pass करी है, 12th pass करने के बात भी आप यहाँ पर काम कर सकते हैं, ठीक है, बस यह है कि हमें क कोई एक सब्जेक्ट हमारा अच्छा होना चाहिए एक सब्जेक्ट के ऊपर हमारी अच्छी पकड़ होनी चाहिए और देखिए हम सभी ने पढ़ाई करी है तो कोई ना कोई ऐसा सब्जेक्ट होता है जिसमें हमारा इंटरस्ट होता है जो पर नामे अच्छा लगता है और उ अबिसलिए अर्णिंग थोड़ी सी कम होगी, फुल टाइम काम करेंगे तो अर्णिंग थोड़ी सी जादा होगी है तो इस तरीके से चीजे हैं आपको मैंनेज करके चलना है कि मेरे पास कितना टाइम है और उसी तब से आपको टाइम देना है जैसे कुछ लोग होते हैं जो फिर भी यहाँ पर काम करते हैं कि दिन का में थोड़ा सा टाइम निकालके यहाँ पर काम कर लेता हूँ ठीक है तो वैसा भी काम कर सकते हैं पार टाइम भी कर सकते हैं ठीक है तो देखिए अगर आपको यहाँ पर करना है यहाँ पर जो है अपना अकाउंट बनाना है रजि करेंगे, उसके बाद आपका email verify होगा, email verification होने के बाद आपको एक form बढ़ना रहता है, उस form में थोड़ी सी basic information आपको भढ़नी है, जैसे नाम, phone number वगरा वगरा वगरा, उसके बाद education से related थोड़ी सी बाते भढ़नी है, कि भई आपने 12th करी है, या फिर आपने graduation करी है, या फ आपको जो form है वो approved हो गया है, या reject हो गया है, तो आपके पास email के through वो आपको बता देते हैं, कि भई, क्या हुआ है आपके form के साथ, इस तरीके से, तो आप यहाँ पे जरूर try कर सकते हैं, और उसके बाद से ही आप लोगों को काम शुरू हो जाता है, कि आप बट लगाए और जो है question को solve करें, ठीक है, तो उसके बाद देखिए, आपको शुरुवात में, ये website खुद कहती है, कि आपको शुरुवात में जो भी आप bit लगा रहे हैं, या भी जो भी बोली लगा रहे है question के उपर, वो थोड़ी से कम रुपियों की लगाए हैं, कि भई, आप जैसे अगर दस डॉलर का question है, तो आप कहादे कि मैं इसको पाच डॉलर में कर दूँगे, इस तरही कि आप बोलिया लगाए, थोड़ी से कम लगाए, ताकि आपके पस जादा से जादा students आएं, ठीक है, क्योंकि परी कम लगाएंगे, तो आपकी प्रोफाइल ग्रो होने लगेग नाम के साथ भी बहुत सारे badges दिये जाते हैं, और इस badges का बहुत अच्छा effect पड़ता है students के उपर, जिसके पास जितने अच्छे badges होते हैं, students ज्यादा तर यही सोचते हैं, कि हम इन ही से अपना सवाल पूछते हैं, ठीक है, क्योंकि इनके पास अच्छे badges हैं, तो badges कही तरी इस तरीके की चीज़े होती है, अब मैंने जब देखा था कि यह प्रोफाइल इतना अच्छा payment करती है अपने लोगों को, तो मैंने सुचा इसके बारे में थोड़ा जानू, इस वेब साइट के बारे में कैसी है, कैसी नहीं है, तो जब मैंने इसके बारे में थोड़ा रि हैं, यानि कि जो टीचर्स यहा के हैं, उन्होंने भी कुछ खराब भीव्या दिये हैं, इसके अलावा जो बच्चे होते हैं, स्टूडटेंस, उनके भी कुछ खराब भी दीज घर गारे में कैने सांडे के बारे लुरा, एगुछ भी नहीं देती है। इसके अलावा मैंने पड़ा कि जो टीचर्स है वो कह रहे हैं कि हमारे अकाउंट में जब पैसे आ जाते हैं बहुत जादर डॉलर आ जाते हैं उसके बाद हमारे अकाउंट को ही बैण कर देते हैं ताकि हमें कोई पैसा ना मिले इस तरह के नेगिटिव जो हैं टीचर्स के तरफ से रिव्यूस थे जो बच्चे थे वो कह रहे हैं कि यहां पर हम लोग अपने क्वेशन पूछते हैं तो क्वेशन के गलत आंसर मिलते हैं कई बार हम क्वेशन पूछते हैं उसके लिए हम क्वेशन पूछते हैं कुछ लोग कहते हैं कि मैंने अपनी नौकरी छोड़ दिया है क्योंकि यहां पर बहुत अच्छे पैसे में कमा रहा हूं तो इस तरह के पॉजिटिव थे लेकिन ज्यादा तर अगर देखें तो ज्यादा तर लोग इसकी बुराई कर रहे हैं इसको कि यह वेबसाइट स्कैम है फ्रॉड है इस तरह के रिवीव दिये जा रहे है नेगेटिव में तो मैं अगर अपनी बात कहूं तो मेरे हिसाब से आपको यहां पर काम नहीं करना चाहिए क्योंकि साधा तर रिव्यूज नेगेटिव है क्योंकि इससे पहले जो मैंने आपक कुछ वेबसाइट्स पता हैं उसकी इतनी जादा मैंने बुरी चीजे नहीं पड़ी है उसके बारे में जिनकी इतनी जिसके बारे में आज मैं बता रही हूं ठीक है तो इसकी बहुत सादा नेगिटिव चीजे में को पता चलिए कि भई पैसे नहीं देती है स्केम है फ्रोड है पैसे रख लेती है और हमारा अकाउन्ट बन्ट कर देती है और इस तर忽 की चीजे है और कुछ लोग बोलते हैं कि अगर हमने पैसा कमाई भी है तो बहुत कम डालर यहाँ से हमने कमाई हैं जैसे कि मालीजे साथ डॉलर पचास डॉलर और वो भी बहुत जादा मैनत करने की पात तो इस सरह की चीज़े लोग बोलते हैं तो वही है कि जादा तर रेव्यूज ने अगेटिव है तो मेरी ख्याल से यह चीज हमको ट्रैन नहीं करने चाहिए तो बाकी आप देख लीजिए थोड़ा सा दि